इस्ट रिपोर्ट चांडी जंब कोमिशन कि पे बिपोर्ट्स कमीटी एंड पमिशेंड एलेक्शन कमिशन होता है ठीक है जो हैं उड़िक्षण के टाइम पर आपको काफी सारी इतने नमबर आफ मेल वोटर से वहां से भी हमें इंपरमेशन मिल सकती है अगर आपको तो वोट करने का चांच नहीं मिला जब फ्यूचर में वोट करने जाओगे ना तो अगर आप बैठोगे वहां पर जाओगे वोट करने जाओगे तो तो वहाँपे एक बंदे के पास लिस्ट होगा पहले से के कौनसे बंदे कौन नाम के साथ उससे पहले भी अगर वोंटेंग कर जा तो दो महिने पहले आपके आपके करने आएंगे कि आपके यह चार लोग रह रहे हैं यह चारों के नाम है ना सही है ना तो उनके पास information पहले से होती है वेदान माई वीडियो ऑन करन बेटा तो कमिटीज और कमिशन्स यह यह और यह पहले से डेटा निकल रखती है आपको वहाँ से कॉपी पेस्ट करना सब्सक्राइब कमिशन्स मतलब कमिशन मतलब इलेक्शन कमिशन ऐसे बहुत सारी कमिटीज है पूरे इंडिया में जो जो ऐसे इंफरमेशन निकलती है जब कोई ना कोई इवेंट आने वाला होता है और वहां से हम इंफरमेशन निकल वा सकते हैं तो भी सेकंडरी डेटा ही बोलेंगे उसके क्लियर किसी को कन्फूज़न ओके चलो आगे पब्लिकेशन आफ ट्रेड एससोशियेशन subset association अगर मैं बोलू कर तो गार ट्रेड एससीशन होता है फिर का होता है वो इंफरमेशन निकाले मैं वह पब्लिकेशन हो कहीं नाहीं पाप्लिक पबिश करें नियर्ग या इतने लोग का क्या बोल सकते कि काम है वह सब कुछhaft इंफरमेशन बाहर निकाल ओक्रेड तो लबॉत प्रूसिएशइशन होता है एंपलॉइज का तुछ का ट्रीड एससीएशन होता है डामेंट एंपल्मेंट का होता है Central Government का होता है सब ट्रीड एससीएशन में ऑख फोड इंफोरमेशन बाद निकलती है कोई भी कहीं पर लिखती है तो वहां से में डेटा मिल सकता है कि ओके टेड एससेशन कहा से निकाले पता चल गया अलग अलग टाइप आप ट्रीड एससेशन मैंने बोले इसमें एक्जांपल दिया शुगर मेल है या फिर लोट एससीएशन गुड का वुड की कुरी की पूरी एससेशन होती है गवर्मेंट एंप्ल से की किया तो किसी को कन्फीजन में में गया यह नेक्स इस पस्दिशन को काफी सारी का इंडिया में कंपनी से जो पर ही काम करते है आरे एंडी करती है सिफ आर्री सेंट डिवलपमेंट डिपार्टमेंट होता है ठीक है अब जैसे वेकसिं के लीए वो लोग आरेंडी डिपार्टमेंट था जब वेकसिंग लाँच वहने वाली तीन से पहले उन्होंने छे महीं बहुत काम किया उन्हों ने वह देख़ा के रिशर्च कहीं पे काई रिसर पता चले कि हमें कौन से कौन सी वैक्सिन हमेरे लिए हैज़फूल रही अब उन्होंने जो मिक्सिंग किया जो वैक्सिंग जिससे बनती है उसका डेटा बाहर निकला बाहर पुब्लिश किया इससे फाइदा क्या होगा कि किसी और कंपनी को बनानी अभी जो क्या इंडिया में कि तो आपको मिलेगी बागे नहीं मिलेगी तो वह वैक्सिन का डेटा बाहरा आता है आप उसको यूज करो और आपकी खुद की वैक्सिन बना और गवर्मेंट के पास लेके जाओ कि हमने यह वैक्सिन बनाई है आप ट्राइल लो ठीक है आपको हमरे पास यह डेटा है आप चेक करो अब वह कॉपी पेस्ट करती है तो ठीक अगर जैसे मैंने बोला के अभी जो वेक्सिन मार्केट में अवेलेबर उन्होंने बाहर निकला और किसी ने महां से कॉपी पेस्ट किया तो उसको हम लोग सेकेंडरी डेटा बोलें न्यूश पेपर से इंफंचिन एकोनामिक ताइम से कैसा न्यूश पेपर है जो खुद इंफंचिन निकलवाता है तो जह सब चीज में तě यह सब चीजह इंनफंचिन परपी को जि्ट पिपर्व मेटी करते मेडी को यह बाब इसारी ठीक है तोछ जोंब आपना इन्फरमेशन खुद निकलवाते हैं ठीक है खुद एक पॉब्लिकेशन बाहर निकलती है सीए इंस्टिटूशन है तो सीए का भी एक पूरा का पूरा बुकलेट आता है एवरी मन्थ अगर आप मेंबर हो तो आपको वहां आपके घर पे आएगा तो वह पूरा का पूरा हम से इंफरमेशन निकलवा सकते हैं वह लोग कुछ ना कुछ पब्लिश करते हैं वहां से भी इंफरमेशन हमें मिल सकती है कि लास्ट तू है रिसर्ट स्कॉलर्स कई एट इस इंटरनेशनल पब्लिकेशन आप इसाइस सब्सक्राइब करते हैं और पुछ इंफरमेशन से कल वातेreck अगर्स की पुलिकेशन सो निकलते खुद पब्लिश करते हैं तो वहां से हमें इंफरमेशन मिल सकती है तो कोई भी आके बंदा आके वह इंफोर्मेशन निकलवा सकता है हां बस वह वहां पर ऐसा नहीं लिख सकता कि उन्होंने खुद सर्वे किया है मैंने खुद किया हुआ है तो वह मैं वह कोई भी आके जैसे आके यह आप मुझे यह इंफोर्मेशन दोना मैं उसको दे दूंगा मैं ना नहीं बोलूँगा बट मैं उसको ऐसा बोलूँ है कि तुझे मेरा नाम रखना है तो खुद का नाम नहीं रख सकता ठीक है फ्लियर ओके वाटिट एवरीवन कि किसी को आजे लोग सोते हैं ऐसा लग रहा है किसी को कंफूजन अभी के लिए ओके लास इस इंटरनेशनल पॉप्लिकेशन मतलब वर्ल्ड बैंक है क्या बोल सकते हैं कि यूए नो है आई एम एफ है यह सब जो जो बड़े-बड़े इंटरनेशन इंस्टिशन से वह डेटा बाहर निकलती है कि इंडिया में इतने इंटरनेशन इंस्टिशन मार्केट में लाए इंटरनेशन रखे शोशल मीडिया पर रखे या बुकलेट में रखे तो वहां से भी हमें इंटरनेशन मिल सकती है जो जो करता है वह सई होगा वहां से हम लोग को पी पेस किया तो हम उसको डिड़े बोल सकते हैं इंटरनेशन इंस्टिशंट कोई भी बड़ी-बड़े इंसीजिशन सरे इंटरनेशन इंस्टिशन जो यह डाका को कशली करती है फ्रस ऑंपलिके इस्ट आल सकते हैं अब किसी को डाउट हो तो वेट पूछो वरना मेटिंग लेफ कर सकते हो यह आज का